हलो दोस्तो वेलकम टो दा इंफो स्टोर हाउस और कैसे हैं आप सब और आपसलिटली फाइन और आज की जो इन्फो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हो ये है हमारा क्लीनिंग सॉल्यूशन जो हम घर पे बनाएंगे क्लीनिंग सॉल्यूशन चाहे हमें ग्यास टोव साफ करनी हो या स्लाब साफ करनी हो या हमारे घर के कोई भी चीज़े साफ करनी हो उसके लिए बेस्ट इसमें हमने लिया है मानी पानी को उभाला और उभालने के बाद इसमें हमने थोड़ा सा मिलाया डिटर्जिन डिटर्ज है जैस हो या आपके घर का कोई भी साहो मतलब बिल्कुल क्लीन हो जाएगा और यह हमने एक बोटल में फिल कर लिया ठंडा होने के बाद क्योंकि प्लास्टिक की बॉटल है थंडा होने के बाद यह उसको फिल करें और स्प्रे बॉटल हो तो बैस्ट है स्प्रे बॉटल से क्लीनिंग बहुत ही असान हो जाती है तो चलिए मैं आपको एक चोटा सा डेमो देती हूँ तो इसमें ये जो गैस ये जो स्टोव है ये स्टोव बहुत ही जादा गंदा हो रहा था क्योंकि अभी दाल वगेरा सब चड़ाई थी इस पे और उसके बार ये बिलकुल बेकार हो रहा था तो इस पे मैंने ये स्प्रे बहुत अच्छे से कर दिया था और अगर ऐसा कुछ है जैसे चाय के दाग जैसे दो दिन से लगे है या वो बिलकुल जम गए है या कुछ जला हुआ निशान है तो इस तरह का solution बनाके आप उसको spray करके कम से कम 10-15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए और देखिए वो बिलकुल बिना किसी मेहनत के इतनी असानी से सब साफ हो जाता है तो ये try जरूर कीजिए बिलकुल एक तम मेरा gas stove बिलकुल चमक गया था नई जैसा और even ये एक बहुत ही अच्छा disinfectant भी है क्योंकि हमारा kitchen area एक ऐसा area होता है जो सबसे जादा use होता है और उसे सबसे जादा clean रखने की जरूरत है तो इस चीज़ के लिए ये solution best है चाहिए हमें kitchen को disinfect करना हो या बिलकुल अच्छी तरह से clean करना हो तो ये homemade solution है बहुत ही अच्छा है ट्राइज जरूर कीजिएगा वीडियो पसंद आए तो like कीजिए, share and subscribe till then, goodbye